ये है Godox की 80-200 light जो हम सब की फेवरेट है और मैं आपको पताऊँगा कि आप इसे कैसे 400 watt में convert कर सकते हो मैंने ये lights खरीती थी 2017 में और ये आज तक बहुत ये awesome काम कर रही है अब by default box में हमें ये light मिलती है और इसके साथ इस type की extension tube होती है जो आज़कल हर कोई use करता है बट box में इसके साथ इस type का bulb भी आता है जो आज़कल काफी साथ लोग नहीं use करते हैं और यहीं चीज़ है जो इसे 400 watts तक की बना देगी तो अगर तो आपकी पस दो AD200 है या आपकी टीम में दो AD200 है आपको उनके ऊपर की tube को निकालना है इस type का एक adapter लेना है Godox AD B2 इन दोनों AD200 को यहाँ पे पीछे connect कर दीजिए और जो आपके AD200 light के साथ इस type के bulb जाए थे उन्हें इस adapter पे connect कर दीजिए अब क्यूंकि यह बोइंस मांट है तो इसके उपर आप कोई भी बोइंस मांट के accessory लगा सकते हो and the best part is अगर आपको single flash यूज़ करनी है तो एक ही flash को on करो and only one will work और अगर दोनों की पावरची 400 watts तक की तो on both of them it will give you the combined part है ना 200 watt में 400 watt तक का मज़ा अब 8 साल तक तो यह lights awesome चल रही है बट इस वीडियो के बाद अगर बाइचा नजल लगई तो Godox प्लीज भिजवा देना आप लोगों के लिए बहुत सारे वीडियोज बनाता हूँ मैं Godox है तो पूरा पैसा वसूल है मानते हो की नहीं और यह भी लिखके बता दो कि आप Godox की कौन सी light यूज़ करते हो और इस टाइप की awesome tips के लिए मुझे follow कीजिए take care